Hello friends, my name is पाया जाकर, I am here again new chapter, chapter number is 6, chapter name is square and square root So let's start, this video is introduction video, इस video में हम topic and concept discuss करेंगे So let's start, first of all देखें square, हमार square क्या होता है So square हमने symmetry chapter में ये बाना पड़ा था, इसकी four sides equal होती है This is a square, लेकिन इस पर square में अलग है, suppose कीज़े बार पास 2 है So square कितना होगा, 4, this is a square, okay, 3 है, देखें square क्या होगा, 9, this is a square ऐसे हमारे 1, 2, 3, 4, 5, 10 तक ऐसे square बढ़ाएगे हम, okay So देखें, start करते हम, area क्या होता है हमारा First of all, area formula is, area of square is side multiply side यह side multiply side होता है, अब देखें हम sides निकालते हैं इसके बाद, area निकालिंगे तन square Area, फुर्टों का square क्या होगा? Side is, 1, 2, 3, 4 and so on जार तन पर हमारे counting, 10 तक यहां पर निकालिंगे उसके बाद इनका अगर हम area लिखेंगे तो, 1 multiply 1 2 multiply 2, 3 multiply 3, 4 multiply 4, then So on, उसके बाद अगर हम इसके square बनाएं देखें, 2 1 बन सा, 1, 2, 2 सा, 4, 3, 3 सा, 9, 4, 4 सा, 8 So अब इसके square बनाएंगे तो, 1 का square कर दिंगे 2 का square कर दिंगे 3 का square कर दिंगे 4 का square कर दिंगे So on So 1 बन सा, 1 2 बन सा, 2 Sorry, 2 बन सा, 4 3 बन सा, 9 4 बन सा, 16 Okay 4 बन सा, कितना होता है? 16 So यह हमारे क्या है? Squares Squares है, and this is a square 1, 4, 9 And 6 are called a square Okay, अब हमारा देखिये, अब क्या पढ़िंगे है? Properties Properties क्या है? 1st properties If a number End with digit 0, 1, 4, 9, 5, 6 0 is a even number Means हमारे जो end बाने digit जैसके end होता है, वो कौन कौन सी होंची? 1, 4, 9, 5, 6 So यह क्या हमारे 1st property So इसको solve करते This means क्या है, देखिये हम 10 तक square root बनाएंगे So 1 का square 1, 2 का square 4, 3 का square 9, 4 का square 16, 5 का square 25, 6 का square 36, 7 का square 49, 8 का square 64, 9 का square 81, and 100 का Sorry, 10 का square is 100 Okay, यह हो गया हमारे 10 तक square अब उसले काए end digit 1, 4, 9, 5, 6, and 0 1, 4, 9, 5, 6, and 0 फिर रिपीट हो जाएगा देखिये 1, 4, 9, 6, 5 फिर 6, 9, 4, 1 6, 9, 4, 1 1 तो है So अब 0 भी होगा 0 is a even number Okay, so यह क्या हमारे square root Sightman ने example दिया देखिये Means ऐसे में square roots बनाने थे So यह हमारे end point अगर देखिये हमारा 100 का square क्या होगा? 10 और 1000 का square हो सकता है? No कि यह even है Even में 3 आरे So हम क्या लिखेंगे? 10 multiplied, 10 multiplied, 10 And 10 multiplied 3 क्योंकि 3 है So 3 लगा दिने हमे Even number नहीं हमारा odd number क्योंकि इसमें 3 0 आरे है इसमें हमारे only 2 0 आरे है Okay So next property है हमारी If a number has 1 or 9 At it place then Square of number end with 1 Means हमार पस 1 or 9 number है वो कौन से place पे आरा है? 10 Square of number is Means square में last में 1 9 को solve करके Square रूंकि आरे 1 9 So देखिए हम फिर से square लिखते है 10 तक So 1 का स्क्राइ 1 2 का स्क्राइ 4 3 का स्क्राइ 9 4 का स्क्राइ 16 15 का स्क्राइ 35 का स्क्राइ 25 6 का स्क्राइ 36 7 का स्क्राइ 49 8 का स्क्राइ 64, 9 का स्क्वेर, 81 then 10 का स्क्वेर 100 ओके अब उसने का है हमारी देखिये हम ले ले लेते हैं 21 का स्क्वेर and 90 का स्क्वेर लास्ट नो उसने का 1 और 9 होना चाहिए न 1 और 9 है then जब नियुके हम स्क्वेर लिका लेंगे तो last one का 1 आना चाहिए तो देख ये 21 1 21 से multiply कर देख 1 1 जा 1 2 जा 2 2 1 जा 2 2 2 जा 4 1 2 1 2 1 जा 2 आएगा 4 and 4 last में क्या है हमारा 1 4 4 1 last में क्या हमारा 1 then उसकी बाद 9 में भी आथा है last में 1 आना चाहिए तो 1 कैसे आएगा देखिए 19 19 9 9 जा 81 1 8 9 जा 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 multiply 9 1 1 जा 2 जाएगा 9 7 9 10 11 12 13 14 15 16 6 केरी 1 1 2 3 last में क्या आगया हमारा 1 जाएगा लास्ट में जाएगा आना end भी तू 1 1 से end ओर जाए ओके अब देखिए next next property क्या है हमारी next property भी जाएगा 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 4 और 6 means 4 होना चाहिए last position 6 होना चाहिए और join का square करके आए वो last में उसके क्या हो जाएगा कुछ भी हो last में 6 होना चाहिए last portion की तरह है means last property की तरह है so और करते है हम ले लेते 14 का square and 16 का square okay so 14 का square लेंगे हम 4 4 जा 16 4 1 जा 4 and 1 5 1 4 जा 4 1 1 जा 1 6 9 1 1 9 6 आगया last में क्या है हमारा 6 okay then उसके बाद में 16 का निकालना 60 के last में भी हमारा 6 आना चाहिए तो 16 का निकालते है 6 6 जा 36 6 1 जा 6 7 8 9 1 6 जा 6 and 1 6 5 क्या गया 2 5 6 last में हमारा क्या रहा है 6 so इस property का last में हमारी क्या आन कि है 6 अब देखीं next property 4 अब देखीं नेक्स परपटी फोर्थ देखीं नॉन पर्फेक्ट स्क्यार नंबर बिट्वीन दस्क्यार और दस्क्यार रहा है अब देखीं इसने क्या बोला है हमें n का square plus n square plus के बीच वाले number बताने है इनके जगा हम light कर लेंगे 1 का square and 2 का square 1 का square is 1 2 का square is 4 इनके बीच वाले number कौन कौन से 2, 3 2, 3 है only 2, 3 है so देखिए 2, 3 last क्योंगी 2 है so इसमें भी क्या हैगा 2 n यह क्या है non-perfect square यह 2 n क्या हमारा non-perfect square है एक और example लेते हैं देखिए 2 का square end फिके square का बीच का distance अब देखिए 2 का क्या है जैसे की 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 16, 19 so on so हमें first odd natural numbers लेने हैं हम ले लेते हैं कितने भी ले लेते हैं odd number हमें 1, 3, 5, 7, यह ले लिए ले जो ले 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 जती हैं 9, 11 अब इनका plus करके उसका square जो भी आएगा वो हमारा natural number गो odd natural number 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 का square क्या है हमारा? 36 36 ओके, तो क्या होगे 36 हमारा क्या है? odd natural number इसमें ये था next है हमारा 6 6 क्या है हमारा square of an odd number sum of two constitutive numbers means odd number लेंगे उसका square जो भी होगा उसमें हमें two constitutive numbers find करने है तो कैसे करेंगे? देखिए odd number कोई भी ले जाए हम 5 ले जाए हम 5 ले जाए है 5 का square 25 अब हमें इनके बीच वाले numbers बताने है तो constitutive number होने चाहिए तो कैसे बताएंगे? रेखिए 25 है सो क्या लगेंगे? देखिए 5 minus 1 upon 2 देखिए के बीच के 5 का square जो भी है plus 1 upon 5 का सिरक है 25 minus 5 1 upon 2 देखिए के बाग 25 plus 1 upon 2 ओके सो इनका plus क्या आगा? देखिए minus करेंगे तो 24 आगा, plus करेंगे तो 26 होगा सो 24 अपान 2 26 अपान 2 सो इस कठो जाएगा, 2 1s है 2, 2 1s है 2, 2 2s है 4 2 1s है 2, 2 1s है 2, 2 3 जा, 6 सो क्या जाएगा, 2 consecutive numbers, 12 and 30 ओके, यह क्या होगे हमारे, 2 consecutive numbers ओके, next है हमारा, square of an odd number यह होगा हमारा, अब देखिए अब पढ़िंगे हम, क्या 2, find, square जिसे हमें, find, square, find करने तो लिखिंगे, 2, find, square किसी का बेले लेते हैं, हम देलेते, 12 का 12 का, हम तो square, find करना है ओके, तो देखिए, square हम लगा देते कैसे find करेंगे आपने फॉर्मूला पढ़ा था 2, square, plus, b, square, plus, 2, a, b यह किसका फॉर्मूला, a, plus, b, का और a, minus, b, का फॉर्मूला क्या होगा सेम यह होगा, बस, minus लगेगा ओके, अब हमको सिर्फ, first रवाला पूछा है a, plus, b, square ओके, तो देखिए, 12 12, 12, 12 का square ओके, तो 12 कैसे हम इसको a और b पार्ट में डिवाइड करें 10 प्लस 12 का square 10 प्लस 12, so 10 प्लस 2 is 12 ओके, तो a पार्ट हमारा यह होगा then d पार्ट हमारा यह होगा so 10 प्लस 10 का square प्लस 2 का square प्लस 2, 10 और b क्या हमारा, 2 ओके, यह आगे हैं बस equation तो इसको solve करें 10 को 10 से multiply करेंगे, तो क्या है था 100, ओके, तो क्या लिखेंगे 100, प्लस 2 सूजा, 4 प्लस 2, इसको आप डारेक्ट मार्टिप्लाइ कर देते हैं, बीच में कोई भी नहीं सानी है 2 तेंज आ, 20 20 and 2, मेंज मार्टिप्लाइ 2 ओके, अब इसको प्लस करेंगे, तो क्या होगा 1, 0, 4 22 सा, देखें, 20 200, 22 सा, 4 सो, क्या होगा 40 इस 104 प्लस 14 इस 4, 4, 1 यह क्या है हमारा अंसर, 144 ओके, तो यह क्या था 2, 5, square of 12 हमने 5, square उसके बाद, नेक्स्ट होगा हमारा पैटोग्रम टैपलेट तो यह क्या होता है, देखे, we know that set formula है, इसकी 2m, ओके, bracket में m square minus 1, bracket में m square plus 1 अब देखे, हम इस sum को solve करने के लिए हमारे पास digit है, जैसे की 6 6 digit है हमारे पास, ओके, तो क्या करेंगे, 2m लेंगे, square 2 क्या लखेंगे, 6 so, m को हम इदर ही रड़े देगे, 6 upon 2, 2 बेंगे 2, 2 3 जा 6, so m की value क्या लखें, 3 ओके, अब हम इस sum को easily solve करेंगे, तो कि हम हम रपास m की value आ गई, so 2, यहां से हम solve करेंगे इस sum को, 2 multiply 3, m की बनती, m क्या मरती, so 3 का square minus 1, 3 का square plus 1, ओके, so 2 3 जा 6, 3 जा 9, minus 1 is, 9 में से minus 1 करेंगे, then 9 में plus 1 करेंगे, so 6, 9 minus 1 is 8, and 9 plus 1 is 10, so यह क्या गे हमारे, 3 numbers, यह क्या था हमारा, प्यतो हम टाले प्यतों टेपले, प्यतों टेपले टेपले it, okay, so थैसे एंट। प्याशनेम, थच्छ्छ्छ्छ्स